दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, BSNL VRS का विंडो 4 नवंबर 2019 से स्टार्ट हो चुका है और दोस्तों ये चलेगा 3 दिसंबर 2019 को शाम साढ़े पाँच बजे तक ये विंडो ओपन रहेगा। मतलब 3 दिसंबर 2019 को शाम साढ़े पाँच बजे तक आप अपना डिसीजन ले सकते हैं कि आपको वीआरएस लेना है या नहीं लेना है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, BSNL VRS जो इफेक्ट में आएगा वो 31 जनवरी 2020 से इफेक्ट में आएगा BSNL VRS। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं आपके ERP पोर्टल पे या फिर आप अपने ERP पोर्टल से कैसे अप्लाई कर सकते हैं BSNL VRS को, और आप कैसे देख सकते हैं कि आपको कितने पैसे मिलने वाले हैं gratuity, commutation and leaves encashment, और जो सैलरी आपके बचे टाइम का सैलरी आपको कैसे मिलने वाला है और कितना मिलने वाला है, और जो आपकी ग्रेचुटी है उस पर इंटरेस्ट कितना मिलने वाला है सुपर एनुएशन के टाइम या फिर 2025 में, वो सब कुछ दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस वीडियो के सहारे आप अपना भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपको कितने अमाउंट मिलने वाला है, कितना पैसा आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको अपने BSNL ERP पोर्टल पे जाना होगा। जी हाँ दोस्तों, आप अपने BSNL ERP या फिर कुछ लोग इसे ESS portal भी बोलते हैं, उस पोर्टल पे जाके आप अपना HR नंबर इंटर करें। जी हाँ दोस्तों, आप अपना HR नंबर इंटर करें। HR नंबर इंटर करने के बाद आप अपना पासवर्ड इंटर करें। पासवर्ड इंटर करने के बाद आप लॉग ऑन बटन पे क्लिक करें। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे यूजर आईडी आपको डालना है, फिर पासवर्ड डालना है, फिर लॉग ऑन पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, BSNL VRS से रिलेटेड सबसे पहले और सबसे सही अपडेट आपको मेरे चैनल पे मिलने वाली है। तो दोस्तों उस अपडेट और उस इंफॉर्मेशन को सबसे पहले और सबसे सही पाने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के लिए आपको सिंपली सिर्फ नीचे का वो रेड बटन दबाना है जिस पे सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उसको दबाते ही आपको हर एक अपडेट सबसे पहले मिलने लगेगी। अब दोस्तों मैं जैसा कि आपको बताया, एचआर नंबर और पासवर्ड डालने के बाद आप लॉग ऑन पे क्लिक करेंगे। वैसे ही दोस्तों ये इंटरफेस खुल जाएगा और वहाँ पे आने के बाद आपको एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस पे क्लिक करना है। जैसे एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस पे आप क्लिक करेंगे दोस्तों, आप देख सकेंगे यहाँ पे VRS 2019 का ऑप्शन आ चुका है। दोस्तों ये ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ जो एलिजिबल है, मीन्स जिनका एज 50 साल के ऊपर है, उन्हीं का ये ऑप्शन, उन्हीं पे ये ऑप्शन दिखेगा। अब दोस्तों ये VRS 2019 का ऑप्शन दिख रहा है, आपको सिंपली क्या करना है, VRS 2019 के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों मैं भी यहाँ पे VRS 2019 के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया हूँ। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसे ही मैंने VRS 19 के ऑप्शन पे क्लिक किया, वैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे आपको इस, इस तरह की पूरी अपडेट मिल जाएगी। आपका एक अलग विंडो ओपन हो जाएगा जिसमें दोस्तों आप देख सकेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखा, लिखा हुआ आ जाएगा वीआरएस स्कीम फॉर 2019, उसके बाद आ जाएगा रीप्रिंट, फिर वीआरएस विड्रॉ, फिर आ जाएगा स्टेटस। ठीक है दोस्तों, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप अपना वीआरएस विड्रॉ भी करा सकते हैं, ऐसा यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है। मीन्स उसके लिए दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, आपको यहाँ पे सारी अपडेट, सारी कैलकुलेशन आपको यहाँ पे दिख जाएगी। उसके, उसको देखने के बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। उसको देखने से पहले मैं दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे क्या-क्या डिटेल्स, उसको मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाहूँगा। आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको मिल जाएगा पर्सनल नंबर, आपका जो एचआर नंबर है वो मिल जाएगा, और फिर आपको मिल जाएगा VRS retirement age. VRS जो रिटायरमेंट एज है as on thirty first of January 2020, मतलब थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2020 को आपका जो रिटायरमेंट एज होगा वो एग्जैक्टली यहाँ पे दे देगा। आपका अगर 2 साल बाकी है, 3 साल बाकी है इस डेट से, तो वो सब कुछ यहाँ पे दोस्तों दे देगा। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं जो आपको एक्स ग्रेसिया अमाउंट जो है वो यहाँ पे आपको दिखा देगा। एक्स ग्रेसिया अमाउंट आपको एक्स ग्रेसिया अमाउंट यहाँ पे दिखा देगा। और उसके बाद दोस्तों जो ग्रेचुटी अमाउंट है, दोस्तों यहाँ पे क्लियरली लिखा है ग्रेचुटी अमाउंट के बारे में, gratuity amount to be paid at the time of attaining superannuation age of 60 year और in February 2025 whichever is earlier. Means जो ग्रेचुटी अमाउंट है यहाँ पे क्लियरली लिखा है कि जैसे ही आप 60 साल के हो जाएंगे तब, या फिर दो फरवरी 2025 में ये पैसा आपको मिल जाएगा, जो भी पहले आएगा, इन्होंने क्लियरली लिखा है। जो ग्रेचुटी अमाउंट है दोस्तों वो उन्होंने यहाँ पे क्लियरली लिख लिखा है। उसके बाद उस ग्रेचुटी अमाउंट पे आपको इंटरेस्ट कितना मिलेगा वो भी यहाँ पे क्लियरली लिखा है। हर एक एम्प्लॉय का अलग-अलग होगा, इसलिए मैं आपको बताना चाहूँगा आप अपना एचआर नंबर डाल के आप ये सारी डिटेल देख लें, फिर उसके बाद आप अपना डिसीजन ले सकते हैं कि आपके लिए ये फ़ायदेमंद है या नहीं है। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका जितना टाइम बाकी है, अमाउंट ऑफ सैलरी, जो अमाउंट ऑफ सैलरी है कितना बाकी है वो आपको दिख जाएगा। जस्ट आप सपोज करिए आपका एक साल बाकी है तो 12 महीने की जो सैलरी है वो टोटल सैलरी आपको आगे दिख जाएगी और ये पैसा आपको मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों लिखा है कि at the existing rate of remaining period of service after VRS date is that is thirty first of January twenty twenty which the employee would have received till attaining normal superannuation of 60 year। मतलब जो सैलरी आपका 31/1/2020 को रहेगा, 31/1/2020 को रहेगा, उसी के हिसाब से आपको आगे की सैलरी मिलने वाली है। तो जो कुछ लोगों के मन में डाउट था कि जिस दिन हम अप्लाई करेंगे उस दिन से काउंट होगा या फिर जनवरी से काउंट होगा, तो मैं आशा करता हूं कि या, ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। तो ये ज-, बा-, आगे की जितनी भी सैलरी है वो आगे कैलकुलेट करके ये टोटल सैलरी आपका दे देंगे। एक साल का बाकी है वो पूरी सैलरी, दो साल का बाकी है वो पूरी सैलरी आगे इन्होंने लिख दिया है। उसके बाद दोस्तों लिखा है in case employee opt for VRS total amount to be received now toward ex gratia and pension till normal date of superannuation. यहाँ पे दोस्तों क्लियरली लिखा है कि in case employee opt for VRS, अगर एम्प्लॉय वीआरएस लेता है तो जो total amount, total amount to be received now, जो अभी उसको टोटल अमाउंट मिलेगा toward ex gratia and pension, ex gratia और पेंशन का जो टोटल अमाउंट है, मीन्स आप यहाँ पे देख सकते हैं point number three plus point number six. Point number three क्या है, एक्स ग्रेसिया, और पॉइंट नंबर सिक्स क्या है, pension amount. Point number six ex gratia और point number, sorry, point number six क्या है, पेंशन अमाउंट। पेंशन अमाउंट क्या है, including DR for remaining period of service as per normal superannuation date और sorry on prevailing rate as on date of VRS. जी हाँ दोस्तों, ये क्लियरली चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। आगे मैं आपको बताना चाहूँगा, मीन्स जो टोटल पैसा आपको वीआरएस लेने के तुरंत बाद मिलने वाला है वो भी यहाँ पे आपको टोटल पैसा दिखा देगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे एक डिस्क्लेमर है कि the amount shown are indicative, actual amount may vary differ as per service book record और अदर पैरामीटर। जो अमाउंट यहाँ पे दिख रहा है वो थोड़ा सा वेरी कर सकता है, जो सर्विस बुक में डेटा होगा उसके अकॉर्डिंग मिलेगा। अब दोस्तों आपको ये चीज़ें दिख गई पूरा। ये चीज़ें दिखने के बाद अगर आप वीआरएस लेना चाहते हैं तो आपको सिंपली क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, चलिए हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं।
हम जैसे ही कंटिन्यू पे दोस्तों क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगा I wish to opt VRS and I wish to decide later. यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएगा, पहला कि मैं वीआरएस लेना चाहता हूँ, दूसरा मैं बाद में डिसाइड करूँगा। ये दो ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। तो आप अगर वीआरएस लेना चाहते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ पहले ऑप्शन पे क्लिक करना है कि I wish to opt for VRS, मतलब ये वीआरएस लेना चाहते हैं। अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपका यहाँ पे जो रसीद होगा एक पेपर प्रिंट हो जाएगा, उसको आपको क्या करना है, सिंपली उसका तीन कॉपी प्रिंट ले लेना है। तीन कॉपी प्रिंट लेने के बाद आपको नीले कलर की स्याही से साइन करना है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने, नीले कलर की स्याही से प्रिंट करना है, साइन करना है। एक कॉपी आपको अपने तीनों कॉपी कंट्रोलिंग ऑफिसर को देना है, नो डाउट, जिसमें एक कॉपी आपके सर्विस बुक में ऐड होगी, दूसरी कॉपी आपको दे दी जाएगी एक्नॉलेजमेंट पर्पज़ के लिए, और तीसरी कॉपी आगे भेजी जाएगी आगे का प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए। तो दोस्तों ये था पूरा वीआरएस का प्रोसेस। आप इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। और अगर बाद में आपका मन नहीं करता है वीआरएस लेने का, विड्रॉ कराना चाहते हैं, तो यहाँ पे वीआरएस विड्रॉ के लिए भी ऑप्शन दिया गया है। और याद रहे आपको, ये सिर्फ और सिर्फ एक बार ही आप विड्रॉ कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आज हम वीआरएस ऑप्ट कर लें, कल विड्रॉ कर लें, फिर वीआरएस ऑप्ट कर लें, फिर विड्रॉ कर लें, ऐसा नहीं होगा। सिर्फ और सिर्फ एक बार आप विड्रॉ करा सकते हैं। तो दोस्तों आप पहले कैलकुलेशन पूरा देखें, आपको कितना पैसा मिल रहा है उसको देखें, आप कंपेयर करें कि क्या सच में आपको फ़ायदा हो रहा है। अगर फ़ायदा हो रहा है तो नो डाउट आप वीआरएस लें, और मैं पूरी विश्वास के साथ कहता हूं कि आपको ज़रूर फ़ायदा होगा, क्योंकि सबसे बड़ी बात क्या है कि आपको बिना काम किए आगे की पूरी सैलरी आपको मिल जा रही है। सबसे बड़ी बात यह है, आपको पूरी सैलरी मिल जा रही है और पूरा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दे रहा है, तो उसमें ज़रा सा भी डरने की बात नहीं है, पूरी पैसा आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। एक बात और, आप जैसे ही वो कर लेंगे, आपका वीआरएस जो है एप्लीकेशन वो एक्सेप्ट हुआ है कि नहीं हुआ है, वो यहाँ स्टेटस से आप चेक कर सकते हैं कि आपका वीआरएस वाला जो है वो आपके कंट्रोलिंग ऑफिसर ने एक्सेप्ट किया कि नहीं, आपको वीआरएस देना चाहता है कि नहीं, वो सब कुछ यहाँ पे स्टेटस के थ्रू आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और उनके साथ ज़रूर शेयर करिएगा जिसको इसकी ज़रूरत है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ऐसे ही अपडेट और न्यूज़ पाने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।